बजट 2024 के अंदर TDS on rent को लेकर एक बहुत बड़ा चेंज किया गया है जो कि applicable हो जाएगा 1st October 2024 से तो अगर आप भी rent की payment करते हैं कोई residential house आपने rent पर लिया हुआ है और वहाँ पर कोई rent की payment आप करते हैं तो वहाँ पर जो TDS की reduction की जाती थी section के अंदर उस section के अंदर इस rate को लेकर जो है वो बदलाव किया गया है तो चलिए अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं उस section को read करते हैं और ये क्या change किया गया है क्या rate जो है अब नया introduce किया गया है वो एक बर हम देख लेते हैं तो देखिए now you will have to deduct a lower amount of tax from the house rental payment excluding 50,000 for a month और part of month तो अगर आपने कोई घर किराए पे लिया हुआ है और वहाँ पर आप monthly जो rent की payment करते हैं 50,000 से ज़्यादा की अगर payment करते हैं तो union budget 2024 के अंदर एक change कर दिया गया है और ये बताया गया है कि जो वहाँ पर आप TDS deduct करते थे 5% का अब उस rate को reduce कर दिया जाएगा अब आपको जो है 5% का TDS deduct नहीं करना है उस payment की उपर अब केवल आपको 2% की ही deduction करनी पड़ेगी TDS की अगर आपकी monthly rent जो है वह 50,000 से exceed होता है तो देखे बहुत सारे salary employee भी होते हैं वह salary employee भी जो monthly rent पे करते हैं तो ऐसे cases में इस तरीके के जो residential person है वो भी अब 5% TDS नहीं deduct करेंगे केवल 2% की deduction ही करेंगे उस rent payment के उपर तो देखे ये section क्या है दोस्तों as per provision of section 194 IB तो section 194 IB के अंदर इस TDS के provision जो है वो बताया गया है और इसके अंदर ये बताया गया है अगर आप कोई person है एक individual हो सकते हैं या फिर Hindu undivided family हो सकते हैं जिनके उपर की tax audit applicable ना होता हो तो अगर आपके उपर tax audit applicable नहीं होता होगा आप एक individual है Hindu undivided family है तो आप section 194 IB के अंदर cover हो जाएंगे जहां ये बताया गया है अगर आप pay करते हैं to a resident एक resident person को means जो owner of house है वो एक resident person होना चाहिए any income by way of rent exceeding 50,000 rupees for a month और part of month during the previous year तो ये मैं आपको बताई ही चुका हूँ monthly rent अगर आपका 50,000 से ज़्यादा है और एक resident person को owner आपका resident है उसको आप rent की payment करते हैं तो उस case में जो आप 5% का TDS deduct करते थे अब उस TDS को आप 2% ही deduct करेंगे और ये जो amendment है ये effective हो जाएगी 1st October 2024 से as per the memorandum to budget 2024 तो देखे इसको लेकर जो हमारा finance act है उस finance act के अंदर भी इसके लिए जो है वो change कर दिया गया है तो अब ये 1st October से आपको जो TDS की deduction करनी है वो 2% की करनी है अगर आप rent की payment करते हैं किसी house के लिए जो की 50,000 पर month से जादा है तो देखे इस your monthly house rent payment is rupees 50,000 or more then you are liable to deduct TDS at specified rate from rental payment तो specified rate क्या रहेगा दोस्तों अभी तक तो वो 5% है बट अब वो 1 October से 2% का rent आपको deduct करना है तो ये है important update अगर आप भी rental की payment करते हैं और अगर आपकी rent की payment 50,000 पर month से जादा है आई हूप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो इसको like करें शेयर करें और चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी जरूर subscribe कर लें thank you very much have a nice day take care